फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे महाजनपद काल की। महाजनपद काल से रिलेटेड मैंने प्रिपेयर किए हैं सौ क्वेश्चंस और इस पूरे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है मैंने इन हंड्रेड क्वेश्चंस में। तो शुरू करते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन है उससे। लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please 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 first of all subscribe कर दीजिए चैनल को। और शुरू करते हैं हमारा पहला जो क्वेश्चन है, सुमेलित करना है, महाजनपद हैं एक तरफ और राजधानियां हैं। महाजनपद काल की बात करें तो हम सब जानते हैं कि सोलह महाजनपद हुए थे और इन अंगुत्तर निकाय में ये जो सोलह महाजनपद का जो उल्लेख मिलता है, इन्हीं महाजनपद की बात हो रही है और यहाँ पर उनकी राजधानियाँ कौन सी थी उनसे सुमेलित करना है। तो पहले महाजनपद की बात कर लेते हैं। तो पहला है काशी। काशी महाजनपद की राजधानी थी वाराणसी। वाराणसी जो एट प्रेजेंट उत्तर प्रदेश में पड़ता था। और मगध की बात करें तो राजगृह इसकी जो राजधानी थी या गिरिव्रज बोलते हैं, और ये पटना गया वाला क्षेत्र था, पटना गया बिहार वाला। कौशल, कौशल जो थी इसकी राज आ, कौशल महाजनपद था, इसकी राजधानी थी श्रावस्ती। कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती जो ये फैजाबाद उत्तर प्रदेश का एरिया पड़ता था। और वज्जी जो थी इसकी राजधानी थी मिथिला वैशाली, आ, कह सकते हैं वैशाली, जो मुजफ्फरपुर दरभंगा ये वाला जो क्षेत्र है उत्तर प्रदेश का ये। तो ये आ, मैंने प्रेजेंट जो क्षेत्र हैं वो बताए और इन महाजनपदों की जो राजधानियां हैं वो कौन किसकी कौन सी थी। एक और बार देख लेते हैं। काशी की वाराणसी, मगध की राजगृह और कौशल की श्रावस्ती, वज्जी की मिथिला या वैशाली। अगला देख लेते हैं, नंद वंश का संस्थापक कौन था। नंद वंश जो था उसका संस्थापक कौन था, तो वो थे महापद्मनंद। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। मदग सॉरी मगध साम्राज्य के किस वंश के शासकों को पितृहंता कहा जाता है? तो पितृहंता जो थे वो हर्यक वंशीय शासकों को कहा जाता है, क्योंकि अजातशत्रु ने बिंबिसार को मारकर जो राजा बना था और यही उसके साथ हुआ था, उदयन ने अजातशत्रु को मारा था। तो हर्यक वंशी वंशीय जो शासक हैं इन्हें पितृहंता कहा जाता है। सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में किस एक का शासन था? सिकंदर के आक्रमण के समय नंद वंश का शासन था उत्तर भारत पर। गृहपति का अर्थ बताना है तो धनी किसान। सिकंदर भारत में रहा कब तक? उन्नीस माह तक।
नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो ये हम सब जानते हैं धनानंद। ये इसमें आ की मात्रा नहीं लगाई है, धनानंद। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। सिकंदर महान एवं पोरस पुरु की सेना, सॉरी, सिकंदर महान एवं पोरस जिसे पुरु कहा जाता की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? तो सिकंदर और पोरस की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? झेलम नदी के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजगृह के चारों ओर धातुचैत्य का निर्माण करवाया था अजातशत्रु ने। निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो किसमें नहीं थी ये बताना है। तो कपिलवस्तु के शाक्य में थी, कुशीनगर के मल में, वैशाली के लिच्छवी में, मगध में नहीं थी। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। सही कथन बताना है। काशी का शक्तिशाली राजा ब्रह्मदत्त था, बिल्कुल सही। काशी का शक्तिशाली राजा ब्रह्मदत्त था। कौशल महाजनपद का महत्वपूर्ण शासक प्रसेनजीत था। कौशल महाजनपद का महत्वपूर्ण शासक प्रसेनजीत था, जो बुद्ध का समकालीन और समान आयु का था। बिल्कुल। वत्स महाजनपद में आधुनिक इलाहाबाद का क्षेत्र था, जिसकी राजधानी कौशाम्बी थी। उपरोक्त सभी सही हैं, ये सारे कथन सही हैं। शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय, जिसे द्वितीय कहा जाता है, द्वितीय संगीति, बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया, उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो वो कौन थे? काकवर्ण किसको कहा जाता था? कालाशोक को। और इस टाइम पे द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। अगला है, महाजनपद काल में गणतंत्रों के परिषद के सदस्य जिस स्थान पर एकत्रित होते थे, यह स्थान हमारे वर्तमान संसद भवन की तरह होता था। वह था हमारा जो वर्तमान संसद भवन की तरह होने वाला महाजनपद काल का गणतंत्रों के परिषद के जो सदस्य थे वो इकट्ठा होते थे, उस स्थान को क्या कहा जाता था? संस्थागार। तेरह सॉरी तीन सौ तेईस ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। कौन से स्थान पर? बेबीलोन में। चंपानगर किस महाजनपद की राजधानी थी? तो अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी। शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया? तो शिशुनाग ने काशी का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया, बाकी अवंती, वत्स और कौशल का किया। मगध साम्राज्य के बारे में सही कथन कौन सा है ये बताना है। तो इसमें सही कथन कौन सा है? तो गिरिव्रज, राजगृह, पाटलिपुत्र, वैशाली क्रम से चार राजधानियाँ थी, बिल्कुल थी। महा पुराणों व महाकाव्यों के अनुसार इसकी स्थापना बृहद्रथ ने की थी। महापद्मनंद ने इसे सर्वाधिक विस्तार प्रदान किया तथा सर्वस्त्रातक क्षत्रियों का अंत करने वाला तथा इकराट की उपाधि धारण की। ये सारे उपयुक्त सभी सही हैं, सारे के सारे कथन यहाँ पर सही हैं।
अगला देख लेते हैं। वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने प्रथम बार रथ मुसल मतलब एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जुड़ा हुआ था और महाशिला कंटक जिसमें आ, की पत्थर फेंकने का एक युद्ध यंत्र था उसे महाशिला कंटक कहा गया है। नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया गया था। वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने किया था ये प्रथम बार? तो ये किसने किया था? अजातशत्रु ने किया था। महाभिनिष्क्रमण क्या है? महाभिनिष्क्रमण है बुद्ध द्वारा भौतिक जगत का परित्याग। ये हम जैन धर्म और बौद्ध धर्म में भी पढ़ेंगे, तो ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा किसे अग्निमीज या जेंडरमीज कहा गया है? तो ये किसे कहा गया है? धनानंद को कहा गया है। हर्यक वंश के किस शासक ने पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी बनाया? तो पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी उदयन ने बनाया। उदयन मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? जिसे पीलिया हो रखा था और उस राज जो राजवैद्य जीवक था उसको भेजा था मगध के सम्राट बिंबिसार ने। तो किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? अवंती। सुमेलित करना है बलि साधक कौन होते थे? बलि साधक होते थे किसानों से कर वसूलने वाला अधिकारी, बलि साधक। बलि का मतलब क्या? कर। तो और किसानों से कर वसूलने वाला अधिकारी बलि साधक। सो सोलकी किया शुल्काध्यक्ष किसे कहा जाता था? शिल्पियों व व्यापारियों से शुल्क वसूलने वाला अधिकारी। महामात्र कौन होता था? उच्च कोटि के अधिकारी और अष्टकुलक परामर्शदायी संस्था। डेरियस या दार्य बाहु प्रथम ने 1516 बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा पूर्व में सिंधु के तटवर्ती भूभाग को जीतकर उसे ईरान का बीसवां क्षत्रपी प्रांत बनाया। क्षत्रपी या फिर प्रांत बनाया। उसे कितना राजस्व प्राप्त होता था? उससे प्राप्त होता था 360 टैलेंट। सर्वशत्रांतक निम्न में से किसे कहा गया है? तो क्षत्रियों का अंत करने वाला सर्वशत्रांतक किसे कहा गया है? महापद्मानंद को, जो कि ये जो वंश था पद, उसका संस्थापक था। कौन से वंश का संस्थापक था? तो ये जो जिसमें धनानंद हुए हैं और महापद्मानंद जो थे वो नंद वंश के संस्थापक थे, तो ये नंद वंश के संस्थापक थे।
किस मृद भांड या पॉटरी भारत में द्वितीय नगरीकरण या शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना जाता है? तो वो है उत्तरी काले पॉलिशकृत बर्तनों को देखकर ये जो पॉटरी है ये भारत में द्वितीय नगरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया है। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो ये हम सब जानते हैं कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है, सोलह। शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया? उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। ये अभी हमने देखा था, तो ये कालाशोक था। महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालन को क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता था श्रेष्ठीन। श्रेष्ठीन जो श्रेणियों के संचालन करता था उसको श्रेष्ठीन कहा जाता था। सही कथन है। मल्ल महाजनपद उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में स्थित था, बिल्कुल। उसके दो भाग थे, एक की राजधानी कुशीनगर थी और दूसरे की पावा थी, बिल्कुल। कुशीनगर में महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, जबकि पावा में महावीर स्वामी को प्राप्त हुआ था, बिल्कुल सही। उपरोक्त सभी सही हैं और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। कुशीनगर में महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था और पावा में महावीर स्वामी का। ये हम बुद्ध धर्म और जैन धर्म में पढ़ेंगे। मगध के उत्कर्ष के सहायक तत्व थे। मगध के उत्कर्ष के सहायक तत्व क्या थे? हाथियों की बोलता व लोहे की प्राप्ति, मगध के लोगों का लचीलापन व विभिन्न शासकों का योगदान, मगध की राजधानियों की भौगोलिक स्थिति, उपयुक्त सभी। पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा जाता है? भोजक या ग्राम भोजक कहा जाता है पाली ग्रंथों में। और ये बौद्ध धर्म जो पहले लिखे गए थे, बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ थे वो पाली भाषा में लिखे गए थे। भारत पर आक्रमण करने वाला सिकंदर मूलतः शासक था कहाँ का? मैसिडोनिया का, मकदूनिया जिसे बोलते हैं, मैसिडोनिया का। किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया? अंग का विलय अपने राज्य में किसने किया? बिंबिसार ने। काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? काशी और लिच्छवी का मगध साम्राज्य में जो विलय था वो अजातशत्रु ने किया था। अगला है, सही कथन बताना है। प्राचीन समय में कंबोज जनपद अपने श्रेष्ठ घोड़ों के लिए विख्यात था, बिल्कुल था। मगध की राजधानी राजगृह का पांच पहाड़ियों से घिरे होने और पाटलिपुत्र का नदियों से घिरे होने के कारण सामरिक महत्व था, बिल्कुल। इसलिए राजगृह के बाद में पाटलिपुत्र राजधानी बनी थी और फिर अगेन बनी थी राजगृह, फिर अगेन पाटलिपुत्र को बनाया था, तो ये इनका सामरिक महत्व था, इसलिए बनी थी ये राजधानियां। नंद वंश में कुल नौ राजा हुए थे, इसलिए इसे नवनंद कहा जाता है, बिल्कुल। उपयुक्त सभी सही हैं। बिंबिसार किस वंश का शासक था? तो हम सब जानते हैं बिंबिसार जो थे वो हर्यक वंश के संस्था के शासक थे। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। किस शासक ने गंगा व सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? तो किसने की थी? उदयन ने।
मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का वास्तविक संस्थापक माना जाता है तो मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का वास्तविक संस्थापक जो है वो बिंबिसार को माना जाता है। निम्नलिखित में से किसे सेनिया या सेनिया का मतलब होता है नियमित और स्थायी सेना रखने वाला, तो सेनिया किसे कहा जाता है ये बताना है। तो वो कहा जाता था बिंबिसार को। इसने बहुत ही ज़्यादा प्रसार प्रसार जो था अपना जो एरिया था उसको बढ़ाया था, मगध मगध को बढ़ाया था। सही कथन है, कुरु महाजनपद मेरठ, दिल्ली और थानेश्वर के भागों में स्थित था, बिल्कुल। पांचाल महाजनपद के दो भाग थे, उत्तरी और दक्षिणी पांचाल, बिल्कुल। उत्तरी पांचाल की राजधानी जो थी वो अहिछत्र थी और दक्षिणी पांचाल की काम्पेल थी, बिल्कुल। पांचाल महाजनपद में आधुनिक रुहेलखंड के बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद जिले स्थित थे, बिल्कुल सही है ये, और उपयुक्त सभी कथन सही हैं। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है। सिकंदर ने एक नए शहर अलेक्जेंड्रिया ऑफ the एरोकोसियंस की स्थापना की, जो अब किस नाम से प्रसिद्ध है? तो ये सिकंदर ने एक नया शहर बनाया था, इसे अब कंधार कहा जाता है। चार आर्य सत्य हैं, चार आर्य सत्य हैं बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांतों, चार आर्य सत्य कहलाते हैं। उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था? उज्जैन का प्राचीन नाम अवंती, अवंती। भारत पर आक्रमण करने वाला पहला ईरानी सम्राट कौन था? तो पहला ईरानी सम्राट डेरियस प्रथम, जिसे दारा कहते हैं। सुमेलित करना है, महाजनपद और दूसरी तरफ राजधानियां हैं। मत्स्य जनपद की राजधानी महाजनपद की राजधानी थी बैराट या विराट नगर, जो अब जयपुर राजस्थान में पड़ता है एरिया। अस्मक, अस्मक की राजधानी थी पोटन या पोटली, जिसे कि पोटन कहते हैं, जो गोदावरी नदी के आसपास का जो क्षेत्र में पड़ता है। दक्षिण में यही था एक अश्मक, दक्षिण भारत में पड़ती है। अवंती, अवंती जो है ये उज्जैनी, मालवा मध्य प्रदेश का हिस्सा हिस्से में, और कंबोज जो है वो राजपुर या हाटक इसकी राजधानी उत्तर प्रदेश, वर्तमान उत्तर प्रदेश में। किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बनाया था? शिशुनाग ने। भारत विजय के लिए सिकंदर कहाँ से चलकर काबुल के मुख्य मार्ग से होते हुए हिंदकुश पर्वत पार कर भारत आया था? तो वो कहाँ से चलकर आया था पैदल? तो वो बलख बैक्ट्रिया से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करना है पांचाल। पांचाल जो है वो वर्तमान रुहेलखंड है। काशी जो है वो वर्तमान वाराणसी। अश्मक जो है वो गोदावरी नदी के तट पर स्थित है और कलिंग जो है वो उड़ीसा में। मगध के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? मगध के राजा अजातशत्रु का वज्जी।
वज्जी से रहा, वज्जी वैशाली से इसका युद्ध रहा। अगला है, महाभारत काल में पांडवों ने अपना अज्ञातवास विराट नगर या बैराट नगर कहते हैं में बिताया था। ये किस महाजनपद की राजधानी थी? तो ये किसकी थी? मत्स्य नगर की, मत्स्य की। अभिलेख की साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी। तो वो नहर कहाँ पर खोदी गई थी? कलिंग में। आगे बात करते हैं, सही कथन बताना है। गोदावरी नदी के तट पर अश्मक महाजनपद स्थित था। बिल्कुल अभी हमने ये देखा था। इसकी राजधानी पोतन या पोटना या पोटली थी, बिल्कुल। अगला है, दक्षिण भारत में केवल एकमात्र अश्मक जनपद ही स्थित है। हाँ, अभी मैंने बताया दक्षिण भारत में एक अश्मक ही स्थित था। गांधार जनपद की राजधानी तक्षशिला थी, बिल्कुल। और उपरोक्त सभी सही हैं। फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है। प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण और पहला यूरोपीय आक्रमण किया गया था। तो विदेशी आक्रमण की बात करें तो वो दूसरा था और यूरोपीय आक्रमण पहला था। तो प्राचीन भारत में ये किसने किया था? यूनानियों द्वारा हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन बताना है। नंदवंश का अंतिम शासक धनानंद था, बिल्कुल। जैनोफोन ने धनानंद को धनाढ्य व्यक्ति बताया है, कहा है, बिल्कुल। धनानंद एक या घनानंद एक उदार व्यक्ति था, नहीं। ये जो थर्ड ऑप्शन है यही असत्य है। नंदवंश का विनाश चंद्रगुप्त मौर्य ने किया, बिल्कुल, कौटिल्य की मदद से। प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? तो पहला किसके द्वारा किया गया था ये बताना है प्राचीन भारत में, तो ईरानियों के द्वारा, दूसरा यूनानियों के द्वारा। निम्न में से कौन सा जनपद सोलह महाजनपदों की सूची में नहीं है? तो कौन सा नहीं है ये बताना है। तो कौन सा नहीं है? तो वज्जी है, मत्स्य है, अश्मक है, कलिंग नहीं है। अगला है सुमेलित करना है, महाजनपद आधुनिक क्षेत्र दिए हुए हैं। तो मगध जो है वो उसका आधुनिक क्षेत्र कहाँ था? ये मगध जो था वो पटना और गया जिले में, उत्तर प्रदेश। वत्स जो था वो इलाहाबाद, कौशल अवध में और अवंती जो है वो मालवा। सही कथन बताना है। अवंती महाजनपद के दो भाग थे, उत्तरी एवं दक्षिणी अवंती, बिल्कुल। उत्तरी अवंती की जो राजधानी थी वो उज्जैन थी और दक्षिणी अवंती की महिष्मती थी, बिल्कुल। इसमें आधुनिक मालवा और मध्य प्रदेश के कुछ भागों से मिलकर यह जनपद बना हुआ था, बिल्कुल सही है। बुद्धकालीन अवंती का राजा चंडप्रद्योत था, जिसकी पीलिया नामक बीमारी का उपचार बिंबिसार के राजवैद्य जीवक ने किया था। ये अभी हमने थोड़ी देर पहले भी देखा था, तो ये भी बिल्कुल सही कथन है, उपयुक्त सभी सही हैं। भारत का प्रथम साम्राज्य निर्माता कहा जाता है। भारत का प्रथम साम्राज्य निर्माता किसे कहा जाता है? नंदवंशी शासकों को। नंदवंशी शासकों ने मगध को बहुत विस्तार किया था। ईरान के हकमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया था? तो डेरियस या दार्यबाहु प्रथम ने। गणराज्यों का पता सर्वप्रथम 1903 ईस्वी में किसने लगाया था? रिज डेविस सॉरी रिज डेविड्स ने। सुमेलित करना है महाजनपदों को उनकी राजधानी से। तो अंग की राजधानी थी चंपा, जो कि भागलपुर, मुंगेर, बिहार वाला क्षेत्र था। मल की राजधानी थी कुशीनगर, जो कि देवरिया, उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र था। कुरु जो थी वो इसकी राजधानी थी इंद्रप्रस्थ, जो कि दिल्ली, मेरठ, हरियाणा वाला क्षेत्र। और पांचाल की राजधानी थी काम्पिल्य, और ये पड़ता था बरेली, फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश वाला एरिया। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? तो हेरोडोटस नहीं था, बाकी एनासिक्रिटिस था, नियार्कस था और एरिस्टोबुल्स था। सिकंदर के आक्रमण के समय पूर्वी गांधार, जिसकी राजधानी तक्षशिला थी, पर किसका शासन था सिकंदर के समय पर? तो आम्भी का जो था शासन था आम्भी का। यूनानी कला के सम्मिश्रण से किस कला शैली का जन्म हुआ? यूनानी कला का जो भारतीय कला में जब मिलाया गया तो कौन सी इसके सम्मिश्रण से कौन सी कला का जन्म हुआ? गांधार कला शैली का। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। पहला ईरानी शासक जिसने भारत में कुछ भाग को अपने अधीन किया था तो वो पहला ईरानी शासक था डेरियस। किस शासक के शासनकाल में अवंती और मगध के बीच 16 साल पुरानी शत्रुता का अंत हो गया था? अवंती और मगध के बीच की जो शत्रुता थी वो शिशुनाग के समय पर समाप्त हो गई थी। सिकंदर की भारत में सफलता के निम्न कारण थे। कौन सा कारण था? वह एक अच्छा प्रशासक था, बिल्कुल। भारत में तब कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, ये भी सही कारण था। उसकी सेना श्रेष्ठ प्रकार की थी, हाँ। उसे देशद्रोही भारतीय शासकों का सहयोग मिला, बिल्कुल। उपयुक्त सभी कारण थे सिकंदर की भारत में सफलता के। निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन, उग्रसेन किस का मतलब होता है भयानक सेना का स्वामी कहा जाता है, किसे कहा जाता था? तो ये नंद वंश के संस्थापक महापद्मनंद को कहा जाता था। ईरान के हकमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया? डेरियस या भद्रबाहु प्रथम। ये आ चुका है क्वेश्चन। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ। अगला है, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? किस सदी में हुआ था? छठी सदी ईसा पूर्व। तीसरा, किस महाजनपद का शाब्दिक अर्थ पशुपालक समुदाय था? तो पशुपालक समुदाय वज्जी का मतलब था शाब्दिक अर्थ। सुमेलित करना है, शासक कौन से शासक कौन से वंश से संबंधित थे? कालाशोक कौन से वंश से संबंधित है? कालाशोक जो है वो शिशुनाग वंश से।
बिंदुसार जो थे वो मौर्य वंश से, बिंबिसार जो थे वो हर्यक वंश से और पद्मनंद महापद्मनंद जो थे वो नंद वंश थे से थे। तो ये जो शासक थे वो कौन से वंश से संबंधित थे वो बताना था। निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? तो मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र रहा, गिरिव्रज या राजगृह भी रहे, कौशाम्बी नहीं रहा। सही कथन है, अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी, बिल्कुल थी। अंग महाजनपद में बिहार का वर्तमान भागलपुर और मुंगेर जिला आता था, बिल्कुल। मगध महाजनपद की राजधानी गिरिव्रज या राजगृह थी, बिल्कुल। इसमें वर्तमान में आधुनिक पटना, गया और शाहबाद वाला कुछ हिस्सा पड़ता है, ये वाला एरिया आता था। उपयुक्त सभी सही हैं। बौद्ध भिक्षुओं के गेरवे वस्त्र कांस्य का निर्माण किस महाजनपद में किया गया था? तो काशी में। अगला है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रथम राजधानी गिरिव्रज या राजगृह का, कहा जाता है जिसे, वो थी। बाद में पाटलिपुत्र बनाया गया, फिर अगेन इसी को बनाया गया। अवंती को मगध में मिलाने वाला शासक कौन सा था? शिशुनाग। फिर से रिपीट हुआ है ये। हाई डेप्स वितस्ता मतलब जिसे कहते हैं वितस्ता, मतलब जिसका आधुनिक नाम है झेलम, झेलम को वितस्ता कहा जाता था। का युद्ध 326 बिफोर क्राइस्ट ईसा पूर्व किन किन शासकों के बीच में हुआ था? झेलम का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? तो सिकंदर और पोरस के मध्य। सोलह महाजनपदों का उल्लेख निम्नलिखित में से किस ग्रंथों से प्राप्त होता है? तो ये अंगुत्तर निकाय से प्राप्त होता है और दूसरी बात करें तो भगवती सूत्र जो जैन धर्म का जो ग्रंथ है उससे भी मिलता है, तो दोनों से मिलता है। अंगुत्तर निकाय जो है बौद्ध ग्रंथ है और भगवती सूत्र जैन ग्रंथ है। छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण क्या था? तो यहाँ पर उनका उदय का मुख्य कारण था उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग। फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है। अगला है, कुणिक किस हर्यक वंशी राजा का नाम था? कुणिक किसे कहा जाता था? हर्यक वंशी राजा का नाम है कुणिक, तो किसे कुणिक कहा जाता था? तो कुणिक कहा जाता था अजातशत्रु को। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है अंगुत्तर निकाय में, अभी देखा था हमने। अंग जनपद को किस शासक द्वारा मगध में मिलाया गया था? तो अंग जनपद को बिंबिसार द्वारा मगध में मिलाया गया था। सुमेलित करना है, महाजनपद है, दूसरी तरफ उनकी राजधानियां हैं। गांधार की जो राजधानी थी वो क्या थी? तो गांधार की राजधानी थी तक्षशिला, जो वर्तमान रावल पिंडी और पेशावर पाकिस्तान वाला जो क्षेत्र है। सूरसेन की राजधानी थी मथुरा, उत्तर प्रदेश। वत्स की राजधानी थी कौशाम्बी, वर्तमान इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश।
चेदी की थी राजधानी शक्तिमती, वर्तमान बुंदेलखंड, उत्तर प्रदेश। आगे बात कर लेते हैं, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसने किया था? लिच्छवी। सही कथन बताना है। चेदी महाजनपद में आधुनिक बुंदेलखंड का हिस्सा आता था। बिल्कुल, चेदी मतलब उत्तर प्रदेश बुंदेलखंड का हिस्सा आता था। वह यह यमुना नदी के किनारे स्थित था। बिल्कुल, इसकी राजधानी सौत्यवती थी, जिसकी पहचान महाभारत के शक्तिमती से की जाती है। बिल्कुल, यह महाभारत काल में यहाँ का शासक शिशुपाल था। बिल्कुल सही। शिशुपाल का वध भगवान श्री कृष्ण के द्वारा किया गया था। बिल्कुल सही। सौ गलतियाँ करने के बाद में उनकी माफ किया था, उसके बाद में भगवान श्री कृष्ण ने उनका वध कर दिया था। उपयुक्त सभी सही हैं। मगध का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पर किसमें मिलता है? अथर्ववेद में। सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? सिकंदर ने 326 ईस्वी ईसा पूर्व भारत पर आक्रमण किया था। जैसा एक राजा दूसरे राजा के साथ करता है, यह कथन किसका है? तो जब पोरस को सिकंदर ने पकड़ लिया था तो पोरस ने यह कथन कहा था, जैसा एक राजा दूसरे राजा के साथ करता है वही व्यवहार तुम मेरे साथ करो। क्योंकि सिकंदर ने पोरस से पूछा था कि तुमसे तुम्हारे साथ कैसा सुलूक किया जाए, तब पोरस ने कहा था जैसा एक राजा दूसरे राजा के साथ करता है। तो आगे हम देख लेते हैं। तो पोरस का कथन था ये। सुमेलित करना है राजा और राज्य, उनके राज्य कौन कौन से थे, कौन से राजा के? प्रद्योत अवंती का राजा था, प्रसेनजीत कौशल का, उदयन वत्स का, अजातशत्रु मगध का। आगे देखते हैं, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राजा रोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो कौन था वो? अभी मैंने बताया था स्टार्टिंग में अजातशत्रु, इसलिए हर्यंक वंश को पितृहंता वंश कहा जाता है। अजातशत्रु ने अपने पिता को की हत्या की थी और अजातशत्रु के पुत्र उदयन ने इसकी हत्या कर दी थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? वो बताना है कि कौन सा प्रभाव नहीं था सिकंदर के आक्रमण का। इस आक्रमण ने भारत और यूनान के बीच प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करवाया। बिल्कुल। इस आक्रमण ने पश्चिमोत्तर भारत में यूनानियों की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया। बिल्कुल। सिकंदर अनेक उपनिवेशों की स्थापना के लिए उत्तरदायी था। बिल्कुल। उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया। नहीं, ये फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है इसमें, मतलब ये प्रभाव नहीं था सिकंदर के आक्रमण का। पोरस के विरुद्ध सफलता प्राप्त करने के पश्चात सिकंदर ने किस नगर की स्थापना की थी? तो यहाँ पर जब पोरस से युद्ध किया था उन्होंने झेलम नदी के दोनों तरफ तटवर्ती क्षेत्रों पे इनका सामना हुआ था और पोरस के विरुद्ध सफलता प्राप्त कर ली थी सिकंदर ने। उसके पश्चात उसने कौन सा नगर स्थापित किया था? निकेया। निकेया विजयनगर स्थापित किया था और बेउकेफला भी किया था, जो उसने अपने घोड़े की याद में, बेउकेफला नाम का उसका घोड़ा था जिसकी याद में उसने ये नगर भी बसाया था। तो दोनों की, एक व दो, दोनों की स्थापना की थी। बिंबिसार के समय राज्य वेद जीवक प्रसिद्ध वेद था, वैद्य था। बिल्कुल हमें पता है कि इन्होंने भेजा था राजा के इलाज करने के लिए भी भेजा था बिंबिसार ने। तो ये जीवक जो थे वो प्रसिद्ध वैद्य थे तथा प्रसिद्ध वास्तुकार कौन था बिंबिसार के समय में, ये बताना है हमें, तो वो थे महागोविंद। महात्मा बुद्ध के परिनिर्वाण प्राप्त करने के बाद चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में किसने राजगृह की सप्तवर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया? किसने करवाया? अजातशत्रु ने। तीन सौ चौवालीस ईस्वी सॉरी ईसा पूर्व में शिशुनाग वंश के किस शासक की हत्या कर महापद्मनंद ने मगध पर नंद वंश के शासन का सूत्रपात किया था? तो शिशुनाग वंश का अंतिम शासक बताना है, तो वो थे महानंदिन या नंदीवर्धन। और इनको मारकर फिर महापद्मनंद जो थे, जो नंद वंश के संस्थापक थे, उन्होंने नंद वंश के शासन का सूत्रपात किया था। यूनानी लेखकों ने किसे अग्रभोज कहा है? यूनानी लेखकों ने किसे अग्रभोज कहा है? तो अग्रभोज कहा है धनानंद को, नंद वंश का जो शासक था धनानंद, उसे कहा है। तो ये थे हमारे सौ क्वेश्चंस महाजनपद काल से रिलेटेड। होप आपको पसंद आए होंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपके कितने करेक्ट हुए हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक बटन प्रेस करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और प्लीज़ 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 मेरे सब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thank you.